हेलो एवरीवन, आज एक और ख़ास संदेश आप सबके लिए। ज़िंदगी में जो भी आप पाना चाहते हैं, जो भी चीज़ आपको लग रहा है जिस चीज़ की आपके पास कमी है, आप यदि वो पाना चाहते हैं तो वो चीज़ बांटना शुरू करिए। जी हाँ, ये सुनकर कुछ लोगों को अजीब लगेगा, परंतु कुदरत का यही नियम है। कुदरत के नियम थोड़े अजीब हैं, थोड़े उल्टे हैं। कुदरत कहती है कि जो चीज़ आप पाना चाहते हो वो देना शुरू करो। यदि पैसा आपकी चाहत है, आप पैसा चाहते हैं तो पैसा देना शुरू करिए। यदि सम्मान चाहते हैं तो सम्मान देना शुरू करिए। यदि प्रेम चाहते हैं तो प्रेम देना शुरू करिए। यदि अपनापन चाहते हैं तो अपनापन देना शुरू करिए। वो चीज़, हर वो चीज़ जो आप पाना चाहते हैं वो आपको पहले बांटनी पड़ेगी, पहले देना पड़ेगा। कई बार लोगों को लगता है कि मेरे पास तो पहले ही पैसा कम है, मेरे पास तो पहले ही प्रेम की कमी है, मेरे पास तो पहले ही मेरा कोई ज़्यादा सम्मान नहीं कर रहा है, तो मैं कैसे बांटूं? परंतु सच्चाई ये है कि आपके पास जब नहीं है तभी आपको बांटना है। कहावत है कि बांटने वाले का भर दिया जाएगा और जो दबा कर रखेगा उसे छीन लिया जाएगा। तो यदि यदि आपको लगता है कि आपके पास पैसा नहीं है तो पैसा बांटना शुरू करिए। अब सवाल ये आता है, लोग कहते हैं खासकर से पैसे के बारे में ही कि मेरे पास तो पैसा नहीं है तो मैं बांटूंगा कैसे? हाँ, ये बात सही है कि हमारे पास ज़रूरत से ज़्यादा हमेशा पैसा नहीं होता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पैसा नहीं होता है। अगर हम चाहें तो कुछ पैसा तो निकाल ही सकते हैं। क्या हम 10, 20, 50, 100 रुपये भी नहीं बांट सकते हैं? नहीं, वो हमारी प्रियोरिटी नहीं है अभी असल में। और सच्चाई बता रहा हूँ आपको मैं, यदि आज आपके पास एक लाख रुपए हैं और उनमें से आप एक हज़ार रुपया खर्च नहीं कर सकते हैं, तो कल पूरी पूरी संभावना है कि जब आपके पास एक करोड़ रुपए होंगे तो आप एक लाख रुपए खर्च नहीं कर पाएंगे। जब आपके पास सौ करोड़ रुपए होंगे तो आप एक करोड़ रुपए दान नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये तो आदत आहिस्ता आहिस्ता आती है। और या, या तो आपके अंदर ये आदत होती है या ये आदत नहीं होती है। तो देना शुरू करिए, बांटना शुरू करिए, बिना ये सोचे कि समाप्त हो जाएगा, नहीं होगा। जो, जो आज पैसा आपके पास है, जो आज आपके पास नाम है, जो आज शोहरत है, जो आज इज्जत है, लोग आज मान सम्मान आपका कर रहे हैं, वो भी आपने अर्जित ही किया है। और अगर आपको लगता हो कि आपने खुद अर्जित कर लिया तो ये आपकी भूल है, आपने खुद अर्जित नहीं किया। वही नियति, वही परमपिता परमात्मा, वो खुदा, वो भगवान, वो वाहेगुरु, वो अल्लाह, जो भी कहिए आप उसको, उसने ही तो दिया। तो कल वो और देगा आपको, बिना घबराए, बिना सोचे, बिना डरे कि कल क्या होगा, नहीं हुआ तो। क्योंकि हम खर्च क्यों नहीं करते, लोग खर्च करने से क्यों डरते हैं, खासकर से पैसे के मामले में या समय के मामले में। समय देने से क्यों कतराते हैं या पैसा खर्च करने से क्यों कतराते हैं कि समाप्त हो जाएगा। जबकि ये भ्रम है, ये एक मिथ्या, एक ऐसी सोच है जो वास्तविक नहीं है, कभी खत्म नहीं होगा। नियति के पास अनलिमिटेड है।
और समय के बारे में भी जब कभी मैं बात करूँगा तो आप हैरान होंगे जान करके, समय भी एक काल्पनिक चीज़ ही है, वास्तविक चीज़ नहीं है समय भी। ऐसे ही जिस भी चीज़ को आप मानते हैं कि ये चीज़ बांटने से समाप्त हो जाती है या अक्सर लोग मानते हैं, उन्हें गलत सलाह दी गई है या सही गाइडेंस नहीं मिली है। जबकि सच्चाई यह है कि बांटने से कभी समाप्त नहीं होता, बल्कि बांटने से और बढ़ जाता है। और मेरी बात मत मानिए, आप खुद करके देखिए, निस्वार्थ भाव से लोगों की मदद करके देखिए। अगर आपको लग रहा है लोग आपका सम्मान नहीं करते हैं, आप लोगों को सम्मान देना शुरू करिए। उन लोगों को जिनको सम्मान नहीं मिला उन्हें भी, और जिन्हें मिलना चाहिए उन्हें तो देना ही है। यदि आपको लग रहा है आपके पास प्रेम की कमी है, आपको प्रेम नहीं मिल रहा है, तो प्रेम बांटना शुरू करिए। ऐसी जगह जाइए जहाँ लोग प्रेम को तरस रहे हैं। अनाथ आश्रम में जाइए, वृद्धाश्रम में जाइए, वो तरस रहे हैं प्रेम के लिए, वहाँ जाकर के सेवा करिए। यदि आपको लग रहा है, जैसे मैंने कहा पैसा नहीं है, पैसा बांटना शुरू करिए। यदि लग रहा है आपके पास समय ज़्यादा नहीं है, समय देना शुरू करिए। और आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि वो चीज़, जिस चीज़ को आप सोच रहे थे कि ये आपके जीवन में कमी है, आप देखेंगे वो उतना हो जाएगा जितना आपको चाहिए, और कई बार उससे ज़्यादा हो जाएगा। ये कुदरत के नियम है और ये अटूट नियम है, और ये किसी भी राज्य, किसी भी देश, किसी भी जगह, सब जगह सेम है। कुदरत के नियम बहुत सटीक होते हैं साथियों, और यकीन मानिए ये नियम आपके लिए भी काम करेंगे। हर उस इंसान के लिए काम किया है इन नियमों ने जिसने इन नियमों पर भरोसा किया है। एक बार एक बार विश्वास करके देखिए और पूरे भरोसे और विश्वास के साथ इन नियमों को अपनाइए, जीवन में आपको सफलता जरूर मिलेगी। आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।